बच्चों की गैलरी से लेकर शस्त्रागार तक। क्यों खास है भरतपुर का यह म्यूजियम? यह म्यूजियम पहले एक बड़ा भवन हुआ करता था, जिसके बाद इसे संग्रहालय में तब्दील कर दिया गया। साथ ही इसे कचहरी कला के नाम से जाना जाता था और साल 1944 में इसे राजकीय संग्रहालय बनाया गया। यह राजकीय संग्रहालय रियासत काल में भरतपुर रियासत का प्रशासनिक कार्यालय हुआ करता था और दरबार हॉल के नाम से जाना जाता था। बता दें, संग्रहालय भवन का निर्माण महाराजा बलवंत सिंह ने 1825 में कराया था। इस संग्रहालय को चार हिस्से में बांटा गया है। संग्रहालय में बच्चों की गैलरी, शस्त्रागार, पुरातत्व खंड और कालखंड मौजूद हैं। इसके साथ ही संग्रहालय में प्राचीन सिक्कों, शिलालेखों, प्राचीन मूर्तियों, चित्रों और प्राणी नमूनों को संग्रह किया गया है। वहीं संग्रहालय की पहली मंजिल पर अस्त्र खंड है, जिसका इस्तेमाल युद्ध में किया जाता था। साथ ही युद्धों में इस्तेमाल किए गए छोटे आकार के तोप इस संग्रहालय में देखे जा सकते हैं।